ग्रामीण इलाकों से घिरे एक आरामदायक छोटे शहर में दोस्तों का एक समूह रहता था जो जानवरों से बहुत प्यार करते थे। उनमें एमिली भी थी, जो एक दयालु लड़की थी, जिसे जरूरतमंद प्यारे दोस्तों की मदद करने का जुनून था। एक धूप भरी दोपहर में जब एमिली अपने दोस्तों के साथ पार्क में खेल रही थी, उन्होंने झाड़ियों से म्याऊं म्याऊं की धीमी आवाज सुनी। उत्सुकतावश उन्होंने ध्वनि का अनुसरण किया और एक छोटा खोया हुआ बिल्ली का बच्चा पाया, जिसके बाल रेशम की तरह मुलायम थे।